भारत में कई sikke सतह पर पाए गए हैं, पर ज्यादातर खुदाई द्वारा निकाले गए हैं। सिक्कों के अध्ययन को न्यूमिस्मैटिक्स यानी कि सिक्कावाद कहा जाता है। प्राचीन भारत में मुद्रा कागज की नहीं बल्कि धातु की होती थी। प्राचीन sikke सोने, तांबा, चांदी एवं सीस के बने होते थे। कुषाण साम्राज्य के दौरान sikke मिट्टी से बनाए जाते थे। गुप्ता साम्राज्य के बाद ये प्रचलन बंद हो गया। ब्रिटिश शासन के दौरान कई sikke ब्रिटेन स्थानांतरित किए गए। कई bhartiyasikke नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के म्यूजियम में हैं। हमारे सबसे पुराने सिक्कों में कुछ चिन्ह हुआ करते थे, पर बाद के सिक्कों में राजाओं और देवताओं की आकृति थी और उनके नाम और तारीख का भी उल्लेख किया जाता था। सबसे ज्यादा bhartiyasikke मौर्य साम्राज्य के बाद पाए गए। गुप्ता साम्राज्य ने सबसे ज्यादा सोने के sikke जारी किए। यह सब दर्शाता है कि व्यापार एवं वाणिज्य मौर्य साम्राज्य के बाद पनपे। गुप्ता साम्राज्य के बाद काफी कम sikke पाए गए हैं, जो व्यापार एवं वाणिज्य का पतन दर्शाते हैं। कौड़ियां भी sikke की तरह इस्तेमाल की गई, पर उनकी परचेजिंग पावर यानी कि क्रय शक्ति कम थी।